Goa Congress में सेंधमारी की साजिश रच रही है, BJP को मुंह की खानी पड़ी है। बगावत और पार्टी में टूट की खबरों के बीच Congress के नेता Digambar Kamat ने खुद मीडिया के सामने आकर साफ कर दिया कि वो Congress में हैं और रहेंगे। वहीं Congress आलाकमान के एक्शन से BJP के अरमानों पर पानी फिर गया है। तो Goa में कैसे BJP के हाथ लगी हताशा, देखते हैं ये रिपोर्ट। Goa में BJP को करारा जवाब मिला है। BJP एक बार फिर Goa Congress में सेंधमारी की जुगत लगा रही थी, लेकिन Congress के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी के एक्शन में आते ही BJP की चाल उसी पर भारी पड़ गई। Congress में फूट डालने के आरोप झेल रहे पूर्व मुख्यमंत्री Digambar Kamat ने साफ कर दिया है कि वो Congress में ही है। साथ ही उन्होंने अपने ऊपर लग रहे आरोपों पर दुख जाहिर किया। उधर विपक्ष के नेता पद से हटाए गए Congress विधायक माइकल लोबो ने भी कहा कि वो Congress के साथ हैं। उन्होंने कहा कि Congress के सारे विधायक एकजुट हैं और दल बदल का सवाल ही नहीं है। हम Congress के टिकट पर जीते हैं और पार्टी के साथ हैं। उन्होंने BJP में जाने की अटकलों को खारिज किया। खबरों के मुताबिक पार्टी की प्रदेश इकाई जल्द ही एक उच्च स्तरीय बैठक कर सकती है। फिलहाल Congress ने अपने पांच विधायकों को अज्ञात स्थान पर भेज दिया है। इधर विधायकों के बागी होने की खबरों के बीच दिल्ली नेतृत्व भी एक्टिव है। सोमवार को पत्रकारों से बातचीत के दौरान कामत ने कहा कि उन्होंने पार्टी के प्रदेश प्रभारी Dinesh Gundu Rao से जुड़ा एक वीडियो देखा, जिसे देखकर उन्हें दुख हुआ। उन्होंने कहा, मैं हैरान और स्तब्ध हूं। इससे मुझे शब्दों से परे दुख पहुंचा है। दिनेश राव शनिवार रात को मेरे घर पर थे। मैंने उन्हें तब अपने मत के बारे में बताया था। चुनाव के बाद मेरे प्रति आपके अपमान से मेरे कार्यकर्ता दुखी हैं। मुझे भी बहुत बुरा लगा था। मैंने कहा था कि कुछ समय के लिए मैं किसी जिम्मेदारी को नहीं संभालने वाला हूं। एक बार मैं तैयार हो जाऊं फिर देखेंगे। मेरे भाजपा में शामिल होने की अफवाहें साल 2017 से फैल रही हैं। कामत ने अपना पद बदले जाने को लेकर भी दुख जताया है। उन्होंने कहा, अगर मुझे जाना होता तो मैं चला गया होता, कोई मुझे नहीं रोक सकता था, लेकिन इसके बावजूद मैंने आगे बढ़कर पार्टी का नेतृत्व किया और जब नतीजे आए तो अचानक मुझे विपक्ष से बदल दिया। मुझे नहीं पता कि उन्होंने ऐसा बयान क्यों दिया। मैं Congress में हूं, आप मेरा प्रदर्शन देख सकते हैं। रविवार को Congress के पांच विधायक संपर्क से बाहर हो गए थे। इनमें माइकल लोबो, Digambar Kamat, केदार नाइक, राजेश फलदेसाई और देलियाला लोबो का नाम शामिल है। इस बात की जानकारी पार्टी के एक वरिष्ठ नेता ने दी थी। अब Goa Congress जल्दी उच्च स्तरीय बैठक बुला सकती है और लोबो और कामत के खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। db live की रिपोर्ट।